नमस्कार, स्वागत है आप सभी का जनरल नॉलेज स्टडी क्लासेस के यूट्यूब चैनल पर। आज की वीडियो में हम अध्ययन करेंगे उत्तराखंड आर्थिक परिदृश्य। तो इस चैप्टर के अंतर्गत हम महत्वपूर्ण MCQs का अध्ययन आज की वीडियो में करेंगे। तो शुरू करते हैं आज की वीडियो को। तो इस चैप्टर के अंतर्गत प्रश्न 1 है, राज्य में वैट कर प्रणाली लागू की गई। तो राज्य में वैट कर प्रणाली लागू की गई 1 अप्रैल 2005 को। ऑप्शन ए सही उत्तर है। प्रश्न 2 है, राज्य में कर राजस्व का सबसे बड़ा कर स्रोत है। तो राज्य में कर राजस्व का सबसे बड़ा कर स्रोत है वाणिज्य कर। ऑप्शन बी सही उत्तर है। प्रश्न 3 है, उत्तराखंड को विशेष राज्य का दर्जा दिया गया। तो उत्तराखंड को विशेष राज्य का दर्जा दिया गया 1 अप्रैल 2001 को। ऑप्शन ए सही उत्तर है। प्रश्न 4 है, राज्य में भारतीय स्टेट बैंक के सहयोग से चलाई जा रही ज्ञानोत्कर्ष योजना का मुख्य उद्देश्य है। तो राज्य में भारतीय स्टेट बैंक के सहयोग से चलाई जा रही ज्ञानोत्कर्ष योजना का मुख्य उद्देश्य है व्यक्तिगत उपयोग के लिए उत्तरांचल सरकार के स्थायी शिक्षकों एवं अन्य कर्मचारियों को कंप्यूटर खरीदने के लिए ऋण स्वीकृत करना। तो ऑप्शन सी सही उत्तर है। प्रश्न 5 है, निम्नलिखित वक्तव्य पर विचार कीजिए। तो कथन ए है, राज्य में विकास के लिए बहुत अंतःशक्ति है। कारण आर है, विकास के लिए वैज्ञानिक नियोजन तथा प्रभावी क्रियान्वयन मशीनरी की आवश्यकता होती है। तो यहाँ पर ऑप्शन बी सही उत्तर है। ए और आर दोनों सही हैं, किंतु आर ए का सही स्पष्टीकरण नहीं है। तो ऑप्शन बी सही उत्तर है। प्रश्न 6 है, तो इसके अंतर्गत कथन ए है, उत्तरांचल अपनी मनी ऑर्डरी व्यवस्था के लिए जाना जाता है। कारण आर है, यह रोजगार के लिए प्रवास का द्योतक है। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए, ए और आर दोनों सही है तथा आर ए का सही स्पष्टीकरण है। तो ऑप्शन ए सही उत्तर है। प्रश्न 7 है, जून 2006 में आरबीआई की शाखा राज्य के किस जिले में खोली गई? तो देहरादून में खोली गई। ऑप्शन ए सही उत्तर है। प्रश्न 8 है, 2011 के अनुसार प्रदेश में कुल कार्यशील जनसंख्या है। तो 2011 की जनगणना के अनुसार प्रदेश में कुल कार्यशील जनसंख्या है 38.39%। तो ऑप्शन सी यहाँ पर सही उत्तर है। प्रश्न 10 है, राज्य अर्थव्यवस्था में द्वितीय क्षेत्र का योगदान धीरे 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 बढ़ रहा है। ऑप्शन ए सही उत्तर है। प्रश्न 11 है, राज्य योजना आयोग का गठन कब किया गया? तो राज्य योजना आयोग का गठन किया गया 31 मार्च 2001 को। ऑप्शन डी सही उत्तर है। प्रश्न 12 है, राज्य योजना आयोग का पदेन अध्यक्ष होता है। तो राज्य योजना आयोग का पदेन अध्यक्ष होता है मुख्यमंत्री। ऑप्शन बी सही उत्तर है। प्रश्न 13 है, राज्य वित्त आयोग के प्रथम अध्यक्ष निम्न में से कौन थे? तो राज्य वित्त आयोग के प्रथम अध्यक्ष थे R K Dhar. Option B सही उत्तर है। प्रश्न 14 है, केंद्रीय योजना आयोग द्वारा आधार वर्ष 2011-12 में जारी रिपोर्ट के अनुसार राज्य में कितने प्रतिशत लोग निर्धन हैं? तो यह है 11.26%। ऑप्शन डी सही उत्तर है। प्रश्न 15 है, केंद्रीय योजना आयोग द्वारा जारी रिपोर्ट के अनुसार शहरी व ग्रामीण निर्धनता है क्रमशः। तो केंद्रीय योजना आयोग द्वारा जारी रिपोर्ट के अनुसार शहरी निर्धनता है 10.62% और ग्रामीण निर्धनता है 10.48%। ऑप्शन ए सही उत्तर है। प्रश्न 16 है, प्रदेश में जीएसटी कर प्रणाली लागू की गई। तो प्रदेश में जीएसटी कर प्रणाली लागू की गई 1 जुलाई 2017 से। ऑप्शन सी सही उत्तर है। और जीएसटी का फुल फॉर्म है गुड एंड सर्विस टैक्स, यह भी आपको याद रखना है। प्रश्न 17 है, निम्न में से उत्तराखंड अर्थव्यवस्था के लिए आय का मुख्य स्रोत नहीं है। तो फिल्म उद्योग नहीं है। ऑप्शन सी सही उत्तर है।
प्रश्न 18 है, उत्तराखंड में वित्तीय वर्ष प्रारंभ होता है। तो उत्तराखंड में वित्तीय वर्ष प्रारंभ होता है 1 अप्रैल से, ऑप्शन बी सही उत्तर है। प्रश्न 19 है, उत्तराखंड में पर्वतीय भाग में ग्रामीण जनसंख्या की आजीविका का प्रमुख स्रोत क्या है? तो यह है कृषि व पशुपालन, ऑप्शन सी सही उत्तर है। प्रश्न 20 है, राज्य में हस्तशिल्प सामग्री मोस्टा को उत्पादित करने में निम्न में से कौन सा कच्चा माल प्रयोग में लाया जाता है? तो रिंगाल लाया जाता है, ऑप्शन बी सही उत्तर है। प्रश्न 21 है, स्वतंत्रता से पूर्व राज्य में व्यापार कैसे किया जाता था? तो स्वतंत्रता से पूर्व राज्य में व्यापार किया जाता था उपयुक्त सभी के द्वारा। इनमें है मेलों के द्वारा, प्रदर्शनियों के द्वारा, मध्यस्थों के द्वारा। तो ऑप्शन डी यहाँ पर सही उत्तर है, उपयुक्त सभी के द्वारा। प्रश्न 22 है, राज्य में कागज का सबसे बड़ा कारखाना कहाँ स्थित है? तो राज्य में कागज का सबसे बड़ा कारखाना स्थित है लालकुआं में, ऑप्शन ए सही उत्तर है। प्रश्न 23 है, राज्य में निम्नलिखित स्थानों में से कत्था फैक्ट्री कहाँ स्थित है? तो कत्था फैक्ट्री स्थित है हल्द्वानी नैनीताल में, ऑप्शन बी सही उत्तर है। प्रश्न 24 है, पिथौरागढ़ से 165 किलोमीटर दूरी पर स्थित वह स्थान जहां ऊनी वस्तुएं साल, कालीन, कंबल, पंखी, पश्मीना, दुसाले आदि मिलती हैं, तो यह है मुनस्यारी में, ऑप्शन सी सही उत्तर है। प्रश्न 25 है, उत्तरांचल राज्य के सृजन के समय 11वें वित्त आयोग ने इसे निम्नांकित राज्य का दर्जा दिया था, तो विशेष राज्य का दर्जा दिया गया था, ऑप्शन सी सही उत्तर है। प्रश्न 26 है, सूची फर्स्ट तथा सूची सेकंड को सुमेलित कीजिए तथा नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर प्राप्त कीजिए। तो ए है कुमाऊं मंडल विकास निगम, यह है नैनीताल में, तो ए का उत्तर 3 है। बी है जीवी पंत चीनी मिल, यह किच्छा में है, तो बी का उत्तर 4 हो गया। सी है HMT घड़ी इकाई, यह है रानीबाग में, तो सी का उत्तर 2 है। डी है BHEL, तो यह है हरिद्वार में, तो डी का उत्तर 1 हो गया। तो 3 4 2 1 इसका सही ऑप्शन है, ऑप्शन डी, तो ऑप्शन डी यहाँ पर सही उत्तर है। प्रश्न 27 है, राज्य के अधिकांश कागज मिले हैं, तो राज्य के अधिकांश कागज मिले हैं उधम सिंह नगर जनपद में, ऑप्शन बी सही उत्तर है। प्रश्न 28 है, राज्य में मैग्नेसाइट की पहली फैक्ट्री स्थापित की गई, तो राज्य में मैग्नेसाइट की पहली फैक्ट्री स्थापित की गई झिरौली में, ऑप्शन डी सही उत्तर है। प्रश्न 29 है, कत्था उद्योग के लिए जाना जाता है, तो कत्था उद्योग के लिए जाना जाता है हल्द्वानी, ऑप्शन बी सही उत्तर है। प्रश्न 30 है, देहरादून में RBI की शाखा स्थापित की गई, तो यह स्थापित की गई जून 2006 में, ऑप्शन सी सही उत्तर है। प्रश्न 31 है, राज्य की सबसे पुरानी सूती वस्त्र मिल है, तो यह काशीपुर में है, ऑप्शन सी सही उत्तर है। प्रश्न 32 है, राज्य में पर्वतीय एवं दूरस्थ क्षेत्रों हेतु विशेष एकीकृत औद्योगिक प्रोत्साहन नीति 1 अप्रैल 2008 को लागू की गई थी, यह नीति लागू रहेगी, तो यह नीति लागू रहेगी 31 मार्च 2018 तक, ऑप्शन ए सही उत्तर है। प्रश्न 33 है, निम्न में से कौन औद्योगिक क्षेत्र सिडकुल द्वारा विकसित नहीं है, तो यह नहीं है काशीपुर, ऑप्शन डी सही उत्तर है। प्रश्न 34 है, भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड निम्न में से किस स्थान पर स्थित है? तो यह स्थित है रानीपुर हरिद्वार में, ऑप्शन बी सही उत्तर है। प्रश्न 35 है, हिंदुस्तान मशीन टूल्स यानी HMT की इकाई निम्न में से किस स्थान पर स्थित है? तो यह रानीबाग नैनीताल में स्थित है, ऑप्शन ए सही उत्तर है। प्रश्न 36 है, निम्न में से किस स्थान पर सीमेंट फैक्ट्री स्थापित की गई? तो सीमेंट फैक्ट्री स्थापित की गई रानी पोखरी में, ऑप्शन सी सही उत्तर है।
प्रश्न 37 है, निम्न में से किस स्थान पर कोऑपरेटिव ड्रग्स फैक्ट्री स्थापित है? तो यह स्थापित है रानीखेत में। ऑप्शन डी सही उत्तर है। प्रश्न 38 है, राज्य की अधिकांश सीमेंट फैक्ट्रियां केंद्रित है। तो राज्य की अधिकांश सीमेंट फैक्ट्रियां केंद्रित है देहरादून में। ऑप्शन सी सही उत्तर है। प्रश्न 40 है, निम्न उद्योगों व स्थान में कौन सुमेलित नहीं है? तो सुमेलित नहीं है ऑप्शन डी कत्था उद्योग देहरादून। बाकी सभी ऑप्शन सुमेलित है। ऊनी वस्त्र उद्योग नैनीताल, कालीन उद्योग पिथौरागढ़ में है, ताम्र उद्योग अल्मोड़ा में है। तो सुमेलित नहीं है ऑप्शन डी, तो ऑप्शन डी यहाँ पर सही उत्तर है। प्रश्न 41 है, हस्तशिल्प व हथकरघा के विकास हेतु क्राफ्ट डिजाइन केंद्र की स्थापना की गई है। तो क्राफ्ट डिजाइन केंद्र की स्थापना की गई है काशीपुर में। ऑप्शन ए सही उत्तर है। प्रश्न 42 है, राज्य में सिल्क पार्क की स्थापना की जा रही है। तो राज्य में सिल्क पार्क की स्थापना की जा रही है देहरादून में। ऑप्शन बी सही उत्तर है। प्रश्न 43 है, राज्य के शिल्प उत्पादों को दूसरे राज्यों में किस ब्रांड नेम से बेचा जाता है? तो इन्हें बेचा जाता है हिमाद्री ब्रांड नाम से। ऑप्शन डी सही उत्तर है। प्रश्न 44 है, उत्तराखंड में पीतल नगरी के रूप में विकास किया जा रहा है। तो उत्तराखंड में पीतल नगरी के रूप में विकास किया जा रहा है अल्मोड़ा का। ऑप्शन डी सही उत्तर है। प्रश्न 45 है, रिंगाल का उपयोग किया जाता है। तो रिंगाल का उपयोग किया जाता है कालीन, कटोरा और टोकरी बनाने में। ऑप्शन डी सही उत्तर है। प्रश्न 46 है, उत्तराखंड में वैट कब लागू किया गया? तो उत्तराखंड में वैट लागू किया गया 2005 में। ऑप्शन ए सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तो ये थी आज की वीडियो जिसके अंतर्गत आज की वीडियो में हमने परीक्षावाणी बुक का अध्याय 15 उत्तराखंड आर्थिक परिदृश्य, तो इस चैप्टर के अंतर्गत दिए गए 46 MCQs का अध्ययन किया। नेक्स्ट वीडियो में हम इसी क्रम में परीक्षावाणी बुक का अध्याय 16 जो कि है उत्तराखंड कल्याणकारी योजनाएं एवं अन्य कार्यक्रम, तो इस चैप्टर के अंतर्गत दिए गए महत्वपूर्ण MCQs का अध्ययन करेंगे। अगर वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और अपना अमूल्य कमेंट भी जरूर कीजिएगा। इसी के साथ आज की वीडियो ओवर होती है। Thanks for watching.